पराखंड पहला ऐसा राज है जहां पर इनिफर्म सिबिल कोड लाया गया है असेम्बली में पेस किया गया उसको लेकर काफी बिरोध हो रहा है देखे ये देश में पार्शनल लौब बहुट कॉंपलेक्स सद्यों से लोगों का ही अपेक्सा था कि इनिफर्म कोड लाया जाए ताकि सब लोगों का भीज में इक्वेलिटी और सब लोग बड़े इज्ज़त से जीए तो समास में उव विवस्टा लागू करने के लिए हमारे डेश के आदरस बड़ी नेटा दुनिया के सब से लोग प्रिया नेटा पढ़ानमटे नरंडम उड़िज ने जो अभी कानून लागू करने के लिए आहवान की है तो मुझे लगता है ये बहुत बड़े कदम है और देश की जनता को ससक्तिकरन करने के सेलशिले में बहुत काम में आएंगे क्योंकि यहाँ सब को इक्वेल राइट दी जाएंगे और सब को मतलब बड़े इज़त से जीने का मोका मिलेगा तो मुझे लगता है कि ये स्वागत का एक विशय है मैं स्वागत करता हूँ और विशय सुप से मानने पढ़ानमण जी को बहुत बहुत धहिनवाद देटा हूँ उत्राखन सरकार को भी धहिनवाद देटा हूँ धामे जी को हमारे सीप मिनिस्टर उन्होंने भी अपने श कानून की कानून से बहार रखा गया है क्योंकि उनकी कास्टमरी जो राइट है ताकि वो भविशयत में उसको एंजोई कर पाए तो इसलिए मैं जनजाती होने के नाती मैं तो कहूंगा बहुत बड़े विवस्ता ली गई है और उत्तरपूप के मुझे लगता है कि और डे कि ये देश में पार्शनल लौ बहुत कॉंप्लेक्स सद्यों से लोगों का ही अपेक्सा था कि इनिफर्म कोर्ट लाया जाए ताकि सब लोगों का बीज में इक्वेलिटी और सब लोग बड़े इज्यत से जीए तो समास में वो विवस्ता लागू करने के लिए हमारी प्रियानेता पढ़ानमटे नरंडमोडिज ने जो अभी कानून लागू करने के लिए आहवान की है तो मुझे लगता है ये बहुत बड़े कदम है और देश की जनता को ससक्तिकरन करने के सिलसिले में बहुत काम में आएंगे क्योंकि यहां सब को इक्वेल राइट दी जा प्रियानेता हूं और विशेशुप से मानने पढ़ानमटे जी को बहुत बहुत धहनवाद देटा हूं उत्राखन सरकार को भी धहनवाद देटा हूं धामी जी को हमारे सीप मिनिस्टर उन्होंने भी अपने शहीं के साथ जो भी कदम उठाया ये बहुत राहनिया है और सा कानून की कानून से बहार रखा गया है क्योंकि उनकी कास्टमरी जो राइट है ताकि वो भाविश्यत में उसको एंजोई कर पाए तो इसलिए मैं जनजाती होने के नाति मैं तो कहूंगा बहुत बड़े विवस्ता ली गई है और उत्तरपूर के मुझे लगता है कि और ड